हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स कैसे हो मेरा नाम डॉक्टर विकास यादव आप लोगा स्वागत है मेरे चैनल डॉक्टर विकास यादव पे तो आज हम बात करने वाले हैं कि नीट 2022 का पेपर हो गया है तो कैसा पेपर आया था, बायलॉजी पोर्शन कैसा था, फिजिक्स कैसा परसंट्रो और टेंडिकेटन डीजट्रा मिलेगी अपकी सारी गांसलिंग कराये जाई डी फ्री में इस चैनल न की लिंक है उसको जरूर ज्वाइन कर लेना तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है अब अगर हम बात करें पेपर के मुल्यानकन की तो आपका जो पेपर का portion था, physics का portion बड़ा लेंदी बताया जा रहा है और meet 2021 से physics थोड़ी सी cut-in आई है यानि कि बच्चे question को solve करने में थोड़ी से problem face करें और उन लोगों से उस तरीके से नहीं solve उपाए जितना की 21 में जितना simple physics है biology NCRT based था पूरा, कुछ application based questions आए थे biology लगबग सारे बच्चे सही करके आए है और biology को simple बताया जा रहा है अगर हम बात करें chemistry portion की तो chemistry में organic और inorganic portion बहुत नहायती सरलता बच्चों का बिलकुल वही fixed questions आए जो repeatedly हर साल एक दो साल में आते थे वही सारे pattern fix आए लेकिन physical chemistry के कुछ questions आएने के equilibrium and all that वो थोड़े से tough गए है तो बच्चों को वहाँ पर थोड़ी problem face करनी पड़ी लेकिन जिन बच्चों ने अच्छे से पढ़ाई करी थी उनका paper अच्छा गया है अब हम बात कर लेते है cut off की तो अगर cut off की बात करी जाए तो 2021 के रिगानिक cut off इस बार थोड़ा कम जाएगा क्योंकि paper का level थोड़ा जादा था इस बार का paper 2021 से tough था थोड़ा सा बाकि कितना cut off जाएगा इसकी उपर आपको separate video मिल जाएगे तो चैनल को subscribe करके जरूर रख ले और आप लोगों का paper कैसा गया मुझे comment section में जरूर बता है आपको क्या tough लगा physics tough लगी या chemistry tough लगी what was your take on this paper so please comment section में जरूर बताएगा video को like करिए channel को subscribe करिए मिलता हो लिए वीडियो में tell them bye bye take care keep us link keep rocking guys and telegram channel को join करना ना भूले और आप मेरे instagram पे भी मुझे message कर सकते हो Vikas 0876 मेरे instagram handle है so thank you guys